हेलो इस्टोडेंट आज हम लोग क्लास 10 का चैप्टर पोलिनोमियल एक्सरसाइस 2.2 कोशिन नमबर 2 देखेंगे तो चली देखते कोशिन नमबर 2 क्या करें find a quadratic polynomials each with the given numbers as the sum and product of its zero respectively 4 देखेंगे इसका 2 का 4 5 6 तो चली देखते हम लोग क्या कर रहे हम लोग को क्या करना है quadratic polynomials find करना है और हम लोग को given क्या है given हम लोग को sum of zeros और product of zero हम लोग को given है जो first में है यह हम लोग का sum of zero और तो इसे प्रकार से इसमें भी यह है sum of 0 और यह है product of 0 तो चलिए हम लोग इसको solve करें चलिए देखते हैं तो question number 4 देखेंगे इससे पहले हम लोग ने 123 बना ली पिछली वीडियो में तो आप लोग इसको देख सकते हैं चलिए देखते हम लोग हम लोग का question number 4 मतलब की 2 का 4 में क्या 1 1 है तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख लेंगा हम लोग जो quadratic polynomial है general formula वो क्या होता है चलिए दिक लिख देता हम है quadratic पोलिनोमिल ठीक है हम लोग का general form general form में क्या हो जाएगा ax square plus bx plus c ठीक है आप चलिए हम लोग इसको क्या करेंगे चलिए देखते हैं न एक formula हम लोग का x square minus क्या हम लोग का sum of product ने स्वरी sum of 0 स्वरी क्या होगा sum of zeros x फिर plus क्या होगा product of 0 product of 0 ठीक है फिर से देखिए x square sum of zeros x plus product of 0 तो चलिए देखते है x square minus sum of 0 हम लोग का कितना है दिया है 1 दिया 1 लिखेंगे और ये x इन्टु में plus product of 0 कितना है 1 हम लोग इसको क्या करेंगे इसको 0 के बराबर कर देंगे क्या हैगा x square minus x plus 1 equal to 0 यहां लिख देंगे हम लोग 10 x square minus x plus 1 is the quadratic polynomial polynomial तो हम लोग का यह 4 नंबर का हो गया आंसर आप चलिए देखते है 5 का 5 में हम लोग किया minus minus 1 by 4,1 by 4 अब चलिए हम लोग इसको solve करने सब solution में लिख लेंगे हम लोग quadratic polynomial हम लोग का क्या हो जाएगा quadratic polynomial हम लोग का क्या हो जाएगा a x square plus b x plus c यह हम लोग का general form है हम लोग फिर सब formula डालेंगे same चीज हम लोग करें इसमें कोई अलग चीज नहीं हो रहा है sub question में same है फिर क्या हो जाएगा formula sum of 0 sum of zeros x into max plus क्या होगा product of 0 product of 0 x square minus sum of 0 कितना हम लोग का sum of 0 हम लोग का minus 1 by 4 यह लिख देंगे minus 1 by 4 into max plus product of 0 कितना है 1 by 4 अब देखे हम लोग इसको क्या solve करेंगे इसको हम लोग क्या करेंगे LC हम लेलेंगे क्या हम लोग का 4 आ जाएगा, यह कितना जाएगा, 4x square, minus into minus plus हो जाएगा, यहाँ पर x plus 1 आ जाएगा, इसका हम लोग 0 के बराबर कर देंगे, अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, 4 को equal to कितर पे देंगे, क्या है, multiply, sorry, divide में equal to कितर जाएगा, तो multiply में, क्या हो जाएगा, यह हम लोग का, 4x square, 4 4x square plus x plus 1 equal to 0, ठीक है, क्या हो जाएगा, 4x square plus x plus 1 equal to 0 हो जाएगा, क्यूंकि हम लोग 4 के equal to कितर देंगे, तो, अब देखिए हम लोग का क्या होगा, यही हो जाएगा, अब इसका हम लोग लिग देंगे, दज, 4x square plus x plus 1 is the quadratic polynomial, आप चलिए हम लोग आगे देखिते, question number 5 होगी, हम लोग अब छठा देखिते हम लोग, question number 6, 2 का 6, 4, 1 हम लोग का कितना है, 4, 1, तो हम लोग का क्या हो जाएगा, solution में, quadratic polynomial क्या हो जाएगा, quadratic polynomial, हम लोग क्या होगा, ax square plus bx plus c, आप देखिए, हम लोग का क्या होगा, formula x square minus sum of 0, sum of 0, x, और यहाँ पे plus क्या होगा, product of, product of 0, आप चलिए हम लोग करते है, x square minus sum of 0, sum of 0 हम लोग कितना है, 4, into max, फिर क्या हो जाएगा, हम लोग का यह plus क्या हो जाएगा, product of 0 कितना है, 1, हम लोग का यही हो जाएगा, तो हम लोग लिख देंगे, thus, x square minus 4x plus 1 is the quadratic polynomial, यही हम लोग का अंसर हो जाएगा, सो स्ट्रेंट वीडियो पसंद है, तो like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, और इस चैनल को subscribe कीजिए, thank you.